नमस्कार दोस्तों, बजट 2021-22 आ चुका है। 1 फरवरी 2021 को हमारी honourable finance minister Nirmala Sitharaman ji ने बजट को पेश किया। मैंने आपके साथ इंपॉर्टेंट Highlights डिस्कस नहीं की थी। यहाँ पे तीन अलग अलग वीडियो में मैं बजट 2021 के जितने भी इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं वो सब आपके साथ डिस्कस करूंगा। ओवरऑल देखा जाए तो बजट को छह पिलर्स पे डिफाइन किया जा सकता है और इन छह पिलर्स को बेसिकली मैं तीन अलग वीडियोस में कवर करूंगा, जिसमें हेल्थ वाला पिलर मैं बेसिकली इस वीडियो में बात करने वाला हूं, हेल्थ और वेलबींग से रिलेटेड, और बाकी जो पांच पिलर्स हैं वो आगे आने वाली दो वीडियोस में बात करूंगा। शुरुआत यहाँ पे बजट के इंट्रोडक्शन से होगी और इंपॉर्टेंट Highlights जो बजट 2021 की हैं वो बहुत ब्रीफ में मैं आपको बताऊंगा। बिना टाइम वेस्ट के आगे बढ़ते हैं। यूनियन बजट ऑफ इंडिया को आप एनुअल फाइनेंशियल स्टेटमेंट भी बोलते हो और एनुअल फाइनेंशियल स्टेटमेंट से रिलेटेड जो भी कॉन्स्टिट्यूशनल प्रोविजंस हैं वो article 112 of the constitution of India में दिए गए हैं। इसको आप लोग फेमसली बजट बोलते हो, बट एक्चुअली में इसका नाम है एनुअल फाइनेंशियल स्टेटमेंट। ये जो बजट है ये सरकार पेश करती है on the first day of February. ठीक है भाई, फर्स्ट डे ऑफ फरवरी की बजाय ये बजट जो पहले था 2016 तक, इसको लास्ट वर्किंग डे ऑफ फरवरी पे पेश किया जाता था, बट उसके लिए वोट ऑन अकाउंट लाना पड़ता था। दो महीने का खर्चा सरकार को नॉर्मली पहले अप्रूव करवाना पड़ता था बजट के पास होने से पहले। अब सरकार ने बोला कि भाई पहले अलग से दो महीने का बजट अप्रूव करवाने की जरूरत नहीं है वोट ऑन अकाउंट के थ्रू, एक काम करो एक फरवरी को बजट पेश करो और प्रोसीडिंग्स कुछ इस हिसाब से चलनी चाहिए कि 31 मार्च तक अप्रोप्रिएशन बिल, फाइनेंस बिल सब पास हो जाएं, सरकार के खाते में पैसा आ जाए, मतलब सरकार को ऑथराइज कर दिया जाए कि वो कंसोलिडेटेड फंड ऑफ इंडिया से पैसा निकाल सके। जो कंसोलिडेटेड फंड है, ये जो खाता है, इसके अंदर पैसे तो पड़े ही रहते हैं। अप्रोप्रिएशन बिल पास करने के बाद इससे पैसे निकालने की अथॉरिटी मिल जाती सरकार को, और ये अप्रोप्रिएशन बिल 31 मार्च तक पास करा दो, सारा काम खत्म। तो यहाँ पे हमने एक चीज और देखी कि बजट को पास कराने में फाइनेंस बिल और अप्रोप्रिएशन बिल को पास कराना भी जरूरी होता है। तो सबसे पहले आता है इकोनॉमिक सर्वे, उसमें पिछले साल क्या हुआ उसके बारे में बताया जाता है। उसके बाद फाइनेंस बिल, अप्रोप्रिएशन बिल ये सब पास कराए जाते हैं। फाइनेंस बिल में टैक्सेशन से related laws, annual financial statement में आपका रेवेन्यू साइड का बजट क्या है, कैपिटल साइड का बजट क्या है, रेवेन्यू कैपिटल में सिंपल डिफरेंसेस हैं, डेली मर्रा के खर्चों को चलाने के लिए जो पैसा खत्म करना है वो हो जाएगा आपका रेवेन्यू बजट। तो भाई आपने पहले बहुत सारा उधार ले रखा है सरकार ने, अभी सरकार को उस उधार के ऊपर इंटरेस्ट देना है तो वो रेवेन्यू खर्चा है, चूंकि इंटरेस्ट देना ही देना है। भाई स्टाफ की, सेंट्रल गवर्नमेंट के एम्प्लॉयज की सैलरी देनी ही देनी, कल आपको आईपीएस, आईएएस, आईपीएस बनोगे, आपकी सैलरी जानी जरूरी है। तो ये सब रेवेन्यू बजट में आता है जो सरकार का रनिंग खर्चा है, इससे कोई प्रोडक्टिव एसेट नहीं बनता। लेकिन वो खर्चे जिससे प्रोडक्टिव एसेट बनते हैं इनको आप बोलते हो कैपिटल बजट। ये रेवेन्यू बजट, कैपिटल बजट ये अक्सर कर मैं अपने एडिटोरियल्स में बताता रहता हूँ। प्लस ये बजट को पास करने का जो पूरा प्रोसीजर है उसको मैंने लक्ष्मीकांत की सीरीज में कवर किया, तो आप मेरी लक्ष्मीकांत की सीरीज एक बार जरूर देख लीजिए जाके। आगे बढ़ने से पहले वीडियो पे लाइक का बटन, इस वीडियो को शेयर नहीं किया हो, चैनल को शेयर सब्सक्राइब नहीं किया हो तो कर दीजिए। ज्वाइन बटन दबा के आप हेल्प कर सकते हैं। आपकी लक्ष्मीकांत मॉडर्न हिस्ट्री, ये पॉलिटी, मॉडर्न हिस्ट्री की स्पेक्ट्रम, एनसीईआरटी सिक्स से ट्वेल्थ की ज्योग्राफी, पॉलिटी, हिस्ट्री, इकोनॉमी, मैं सब कुछ बना रहा हूँ। बहुत सारी बन गई है, कुछ थोड़ी बहुत बाकी है, तो आप ज्वाइन बटन दबा के हेल्प कर सकते हैं। इंस्टाग्राम पे फॉलो कर लीजिए, आपकी जर्नी डॉट जवाब दूंगा। टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन कर लीजिए। इस लेक्चर की पीडीएफ को आपको टेलीग्राम ग्रुप में मिल जाएगी और बाकी जितने भी करंट अफेयर्स के मैं लेक्चर्स बनाता हूँ उनकी पीडीएफ भी आपको टेलीग्राम में मिल जाएगी। तो बेसिकली यूनियन बजट में होता क्या है, डिसबर्समेंट्स और रिसिप्ट, यानी सरकार के पास कितना पैसा आया और सरकार ने उसमें से कितना पैसा खर्च किया। आप इसको एक्सपेंडिचर भी बोल सकते हो। अब बेसिकली जो पैसा आता है ये तीन फंड में आता है, consolidated fund of India, contingency fund of India, public account of India. In funds को भी मैंने बहुत डिटेल में कवर किया है। चाहे आप पब्लिक अकाउंट ऑफ इंडिया मेरे नाम Harshit Dwivedi के साथ सर्च मार दीजिए यूट्यूब में, चाहे कंटीजेंसी फंड मेरे नाम के साथ सर्च मारिए, चाहे कंसोलिडेटेड फंड मेरे नाम के साथ सर्च मारिए, सब कुछ मैंने लक्ष्मीकांत में भी समझाया है और उससे पहले भी मैंने वीडियोस बना के समझा रखा है, आपको वीडियोस मिल जाएंगी। ये मैं आपको इसलिए बता रहा हूँ ताकि अगर आपको इन टर्म्स के बारे में ना पता हो तो आप पहले जाकर देख लो, हालांकि आप में से बहुत सारे लोगों ने ऑलरेडी देख रखा होगा। इकोनॉमिक सर्वे के बारे में मैंने आपको पहले बता दिया। बजट पेश करने से पहले इकोनॉमिक सर्वे आता है जिसको बनाया जाता है under the guidance of chief economic adviser. पिछले साल क्या हुआ और आगे आने वाले सालों में क्या-क्या ब्राइट एस्पेक्ट्स हैं, ये बताता है आपका इकोनॉमिक सर्वे ऑफ इंडिया। यहां पे बहुत ब्रीफ में हम देखते हैं कि ओवरऑल इंपॉर्टेंट Highlights क्या है बजट की। इन्हीं इंपॉर्टेंट Highlights को मैं बहुत डिटेल में विस्तार से आपको इस वीडियो में आगे आने वाले दो वीडियो में समझाऊंगा। सबसे पहले तो आत्मनिर्भर भारत। आत्मनिर्भर भारत मतलब कि हम इंडिया के अंदर चीजों को ब-, बनाएंगे, बाहर की चीजों पे हम डिपेंडेंट नहीं होंगे। इंडिया के अंदर चीजों को बनाना है तो बाहर की चीजें इंडिया के मार्केट में महंगी बिकनी चाहिए, इसलिए जो भी चीजें इंपोर्ट हो रही है उनके लिए कस्टम ड्यूटीज हम बढ़ा देंगे, इंपोर्ट कस्टम ड्यूटी बढ़ जाएंगी, तो बाहर से आके इंडिया के मार्केट में बिकने वाली चीजें महंगी हो जाएंगी, तो हमारे देश में अच्छी चीजें पैदा होंगी। तो एक ये तरीका है। उसके बाद एम्प्लॉयमेंट जनरेशन को बजट में फिर से ध्यान दिया गया है। एम्प्लॉयमेंट जनरेशन के लिए कैपिटल एक्सपेंडिचर, जिसको आप कैपेक्स बोलते हो, इसको बढ़ाया जाएगा। इसमें इंपॉर्टेंट चीजें हैं नेशनल इंफ्रास्ट्रक्चर पाइपलाइन, आगे समझाऊंगा। टेक्सटाइल पार्क्स को बढ़ाना, टेक्सटाइल पार्क्स बनाएंगे, एम्प्लॉयमेंट जनरेट होगी। क्रेडिट लाइन देंगे एमएसएमईज, माइक्रो स्मॉल और मीडियम एंटरप्राइजेस, वो, वो एंटरप्राइजेस हैं जो कि ऑर्गेनाइज्ड और अनऑर्गेनाइज्ड सेक्टर दोनों में बहुत मैसिव बेसिस पे एम्प्लॉयमेंट जनरेट करते हैं, तो इनको सपोर्ट दिया जाएगा। हालांकि कितना भी इनको सपोर्ट दे लो, इनको संभाल पाना इंडिया में काफी मुश्किल है, क्योंकि जब सपोर्ट भी दिया जाता है तो सपोर्ट का क्रिटिसिज्म भी होता है, उसको भी देखेंगे। फिर डिसइन्वेस्टमेंट करना, डिसइन्वेस्टमेंट के दो लॉजिक हैं। एक तो सरकार को इस पैसे की मुसीबत के समय में थोड़ा पैसा मिल जाएगा, दूसरा जो पब्लिक सेक्टर एंटरप्राइजेस हैं जो कि सरकारी ढर्रे पे काम करते हैं, उस सरकारी ढर्रों में प्राइवेट सेक्टर के काम करने का तरीका आ जाएगा तो वो कंपनीज प्रॉफिटेबल हो जाएंगी। तो ये डिसइन्वेस्टमेंट पे भी जोर मारा गया है। क्या जोर मारा गया बताऊंगा।
सरकार ने एक नया पोर्टल लॉन्च किया ताकि गिग इकोनॉमी में काम करने वाले लोग, गिग इकोनॉमी मतलब इनफॉर्मल इकोनॉमी, तो डेली लेबर क्लास है, आपके घर में जो मेट्स आती हैं काम करने के लिए, रास्ते में कोई चाट बतासे वाला बेचता हुआ दिख गया, तो ये सब गिग इकोनॉमी के वर्कर्स हैं। आपके घर के आसपास कोई एक जगह होगी जहां पे बहुत भीड़ लगा के लोग सुबह खड़े रहते हैं, तो उसमें प्लम्बर, मिस्त्री, हर प्रकार के लोग आपको मिल जाएंगे। तो ये सब गिग इकोनॉमी वाले वर्कर्स हैं। तो शहरों में बिल्डिंग, कंस्ट्रक्शन वर्कर्स, ये सब इसमें आते हैं। तो एक नया पोर्टल बनाया जाएगा जहां पे जितने भी लोग गिग इकोनॉमी में काम कर रहे हैं उनके बारे में इंफॉर्मेशन जुटाई जाएगी, जिससे सरकार उनके लिए अच्छे स्टेप्स ले सके। ये सब बातें बोली गई हैं। कैपिटल एक्सपेंडिचर इंफ्रास्ट्रक्चर बढ़ाएंगे, डेवलपमेंट फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशंस। देखिए डेवलपमेंट फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशंस एक प्रकार के बैंक होते हैं। फॉर एग्जांपल मैं आपको एग्जांपल देता हूं आईसीआईसीआई बैंक। आईसीआईसीआई बैंक का फुल फॉर्म है Industrial Credit and Investment Corporation of India. आपको पता है कि ये जो इंडस्ट्रियल क्रेडिट और investment corporation of India ICICI bank, जो इतना बड़ा बैंक आपके सामने निकल के आता है, ये पहले एक डेवलपमेंट फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन की तरह शुरू हुआ था। डेवलपमेंट फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन करते क्या है कि लॉन्ग टर्म में जो प्रोजेक्ट्स हैं जिनको कहीं से भी पैसों की मदद नहीं मिल रही है, बट वो Indian Economy के लिए एम्प्लॉयमेंट पैदा करने के लिए बहुत जरूरी है, तो ये डेवलपमेंटल फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशंस बनाए जाते हैं जो कि सरकार से पैसा लेके इन प्रोजेक्ट्स को पैसा फाइनेंस करते हैं लॉन्ग टर्म में। ठीक है, तो बैंक्स, आईसीआईसीआई जैसी बैंक पहले डेवलपमेंटल फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन थी, बाद में फुल फ्लेज्ड बैंक बन गई। तो यहाँ पे डेवलपमेंटल फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशंस, ये जो आइडिया है जिसके अंदर बहुत पोटेंशियल है, बट कहीं ना कहीं प्रॉपर लेवल से इंप्लीमेंट नहीं हो रहा है, इस आइडिया को फिर से रिवाइव किया जाएगा। पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप में चीजों को एग्जीक्यूट किया जाएगा, तो सरकार प्राइवेट एंटरप्राइज के साथ मिलकर काम करेगी। एसेट मोनेटाइजेशन, एसेट मोनेटाइजेशन मतलब जो सरकारी जमीनें हैं, जो सरकारी बिल्डिंग्स हैं, जो सरकारी एसेट्स हैं, उनको किराए पे देना या उनको बेचना और उससे पैसे को मोबिलाइज करना। और डिसइन्वेस्टमेंट की बात थोड़ी देर पहले करी मैंने आपसे। फिर बैंकिंग सेक्टर को कैसे मदद की जाएगी, रिकैपिटलाइजेशन और बैड बैंक के थ्रू। रिकैपिटलाइजेशन में क्या होगा, उनके अंदर फिर से पैसा इन्फ्यूज किया जाएगा। और बैड बैंक में क्या होगा कि भाई एक ऐसी बैंक बनाई जाएगी, एसेट रिकंस्ट्रक्शन कंपनी, जो कि उन बिजनेसेस को रीइन्विगरेट करने के लिए, उन बिजनेस को जो ऑलरेडी ठप बैठ चुके हैं उनको फिर से उनके अंदर जान डालने के लिए, उनको प्रॉफिटेबल बनाने के लिए काम करेगी। फिर फॉरेन कैपिटल को इंडिया में बुलाना है तो foreign direct investment insurance sector में बुलाने के लिए एफडीआई की लिमिट्स बनाई जाएंगी, बढ़ाई जाएंगी इन्वेस्ट इसमें आपका इंश्योरेंस सेक्टर में। Foreign investors given exemption to shift to IFSC. IFSC है इंटरनेशनल फाइनेंशियल सर्विसेज सेंटर, तो इसको टैक्स एग्जेम्पशन दिए जाएंगे। अगर आप इंटरनेशनल फाइनेंशियल सर्विसेज सेंटर के बारे में जानना चाहते हैं, मैं आपसे बोलूंगा कि मैंने एक वीडियो बनाई है गिफ्ट सिटी को लेके। आप एक काम करो, गिफ्ट सिटी मेरे नाम Harshit Dwivedi के साथ यूट्यूब में सर्च मारो, आपको बेसिकली ये वीडियो मिल जाएगी।
वहाँ मैंने आपको गिफ्ट सिटी ऑफ गुजरात के बारे में बताया, उसके सारे इंपॉर्टेंट फैक्टर्स, क्यों ये गिफ्ट सिटी इंडिया को स्पेशल बनाती है, स्मार्ट सिटी का कंसेप्ट क्या है, इंटरनेशनल फाइनेंशियल सर्विसेज सेंटर क्या काम करता है, ये सब चीजें मैंने इस वीडियो में बताई हैं, तो आप एक बार इस वीडियो को देख लोगे अच्छा रहेगा। 10 अगर सबसे बड़े टेकअवेज देखे जाएं इस बजट के, तो पहला ये एक्सपेंडिचर बजट है, खूब सारा पैसा खत्म किया जा रहा है, ठीक है भाई। तो अगर आप देखो तो कैपिटल एक्सपेंडिचर 2021-22 में 4.12 लाख करोड़ था, रिवाइज्ड एस्टिमेट की बात कर रहा हूं मैं। और ऐसा बोला गया कि 2021-22 में जो कैपिटल एक्सपेंडिचर होगा वो 5.54 लाख करोड़ होगा। कैपिटल एक्सपेंडिचर क्या होता है, थोड़ी देर पहले मैंने बढ़ाया है। तो पिछले साल के रिवाइज्ड एस्टिमेट के कंपैरिजन में 34.46% का एक्स्ट्रा एलोकेशन किया गया है कैपिटल बजट के लिए, कैपिटल एक्सपेंडिचर के लिए। रिफॉर्म सिग्नल, दो पब्लिक सेक्टर बैंक्स को यहाँ पे प्राइवेटाइज किया जाएगा या कहिए डिसइन्वेस्ट किया जाएगा। एक state owned general insurance company को यहाँ पे डिसइन्वेस्ट किया जाएगा। इंश्योरेंस सेक्टर में जो फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट है उसको 49% से बढ़ा के 74% किया जाएगा और लाइफ इंश्योरेंस कॉर्पोरेशन का आईपीओ किया जाएगा। आईपीओ मतलब कि लाइफ इंश्योरेंस कॉर्पोरेशन के शेयर्स को स्टॉक मार्केट में, जैसे कि नेशनल स्टॉक एक्सचेंज हो गया, बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज हो गया, उस पर लिस्ट किया जाएगा और मेरे और आपके जैसे लोग जाके उन शेयर्स को खरीद सकते हैं, ठीक है भाई। तो इससे सरकार को पैसा मिलेगा। उसके आगे no populism but focus on growth. अब ये तो सरकार को फेवर में लिखने वाला पॉइंट है, बट कहीं ना कहीं टैक्स, इनकम टैक्स की बात की जाए तो इनकम टैक्स के स्लैब्स को बदला नहीं गया है, ठीक है ना भाई। तो इनकम टैक्स के स्लैब्स को नहीं बढ़ा गया, ना टैक्स स्लैब बढ़ाए गए हैं, ना टैक्स स्लैब घटाए गए हैं, ना ही कोई खास ओवरऑल एग्जेम्पशन में कोई चेंजेस किए गए हैं। तो ठीक है भाई, टैक्स स्लैब्स को मॉडरेट ही रखा गया है। हेल्थ सेक्टर को थोड़ा ज्यादा अलॉटमेंट हुआ है। अगर आप पिछले साल से कंपेयर करोगे तो 2020-21 में रिवाइज्ड एस्टिमेट्स देखिए तो 94,452 करोड़ रुपए एलोकेट किए गए किसको, हेल्थ सेक्टर को। लेकिन इस बार 2021-22 के बजट में 2,23,846 करोड़ रुपीस एलोकेट किए गए हेल्थ को। ये 137% का जंप है। ऐसा बोला जा रहा है कि इसमें 35,000 करोड़ रुपए कोविड नाइनटीन की वैक्सीन के हैं। अगर आप हेल्थ बजट के बारे में जानना चाहो, कमियां जानना चाहो स्पेसिफिकली हेल्थ बजट की, तो आप एक काम करो, मेरा 9 फरवरी 2021 का द हिंदू एडिटोरियल डिस्कशन देखो जाके। इस एडिटोरियल में मैंने हेल्थ बजट से रिस्पेक्ट में एक आर्टिकल डिस्कस किया है और उस आर्टिकल में जो ऑथर है उसने बहुत अच्छी तरीके से बताया है कि ये जो सरकार 2,23,000 करोड़ रुपए हेल्थ को एलोकेट कर रही है ना, इससे कुछ होने वाला नहीं है। कैसे यहाँ पे फिगर्स को घुमाया जा रहा है, कैसे जो टारगेट सरकार ने बना रखे हैं आगे आने वाले समय के लिए, वो टारगेट्स हम मीट करने वाले नहीं है। तो हेल्थ बजट में क्या-क्या खामियां हैं इसको अगर जानना हो तो आप इस पर्टिकुलर एडिटोरियल वाले सेशन में जाके वो हेल्थ बजट वाला जो मैंने आर्टिकल एक्सप्लेन किया, आप बस उसका एक्सप्लेनेशन देख लो। बाकी हेल्थ और वेलबींग के लिए बजट में क्या है उसको भी हम थोड़ी देर में बात करेंगे।
फिर बैड बैंक की बात की गई। बैड बैंक मतलब एक प्रकार की एसेट रिकंस्ट्रक्शन कंपनी। तो वो कंपनी जिनको बैंकों का बहुत सारा पैसा मिल सकता है, मिल चुका है, उन कंपनीज को रिवाइव करने के लिए एक एसेट रिकंस्ट्रक्शन कंपनी बनाई जाएगी। फिर डेवलपमेंटल फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशंस, जैसे कि मैंने आपको बता दिया डेवलपमेंटल फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशंस क्या है, एक नया डेवलपमेंटल फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन बनाया जाएगा जिसमें शुरुआत में बीस हजार करोड़ रुपए डाले जाएंगे। टारगेट यह है कि आगे आने वाले समय में इसका लैंडिंग पोर्टफोलियो पांच लाख करोड़ का होगा। मतलब इस डेवलपमेंट फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशंस के पास पांच लाख करोड़ रुपए होंगे, जिन पांच लाख करोड़ रुपए को ये इधर उधर इन्वेस्ट करेगा। लेकिन अब ये पांच लाख करोड़ रुपए सरकार नहीं डालेगी इसमें। सरकार शुरुआत में केवल बीस हजार करोड़ डाल रही है, बाद में प्राइवेट सेक्टर से जो सोवरेन पेंशन फंड्स होते हैं, म्यूचुअल फंड्स होते हैं, उनसे एक्सपेक्ट किया जाएगा कि वो डेवलपमेंटल फाइनेंस इंस्टीट्यूशन में पैसा डाले, उस पैसे को आगे मार्केट में घुमाया जाएगा, उससे जो इंटरेस्ट निकल के आएगा उससे चीजें होंगी। ठीक है ना भाई। मतलब देखिए क्या होता है, मान लीजिए इस प्रकार का कोई डेवलपमेंटल फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन मान लीजिए ए बना दिया सरकार ने। अभी ए के अंदर मान लीजिए यूएस की जो एप्पल कंपनी है, उस एप्पल कंपनी के जो एम्प्लॉयज हैं, उनका जो सोवरेन फंड्स हैं, सोवरेन पेंशन फंड्स हैं, उन सोवरेन पेंशन फंड्स ने मान लीजिए पचास हजार करोड़ रुपए हमारे डेवलपमेंटल फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन में डाल दिया। अब ये पचास हजार करोड़ रुपए इंडिया की इकोनॉमी में घुमाए जाएंगे, उससे जो इंटरेस्ट रेट वापस आएगा उस इंटरेस्ट रेट से इन एप्पल के जो एम्प्लॉयज हैं उनका पैसा दिया जाएगा। क्योंकि ये जो सोवरेन पेंशन फंड्स होते हैं बाहर के देशों में उनके एम्प्लॉयज के, उसको इस तरीके से दुनिया भर में इन्वेस्ट किया जाता है ताकि उनको अच्छे रिटर्न्स मिले। तो इसी प्रकार से एक डेवलपमेंटल फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन बना रही है सरकार, और सरकार ये एक्सपेक्ट कर रही है कि बाद में जो बड़े-बड़े mutual funds, pension funds, private sector enterprises, वो इस डेवलपमेंटल फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन में इन्वेस्ट करेंगे, जिससे इंडिया की इकोनॉमी में पैसा घूमेगा और सब कुछ अच्छा अच्छा होगा। कितना अच्छा होगा उसके बारे में भी नहीं कहा जा सकता। फिर एसेट मोनेटाइजेशन करेंगे, मतलब कि सरकारी एजेंसीज के पास, सरकारी डिपार्टमेंट्स के पास जो भी जमीनें खाली पड़ी उन जमीनों को किराए पर उठाना, उनके एसेट्स का अच्छा इस्तेमाल करना। तो National Highway Authority of India, Power Grid Corporation of India Limited, railways, airports, warehouses, sports stadiums, ये जो चीजें खाली पड़ी हुई हैं इनका इस्तेमाल करके एक नेशनल मोनेटाइजेशन पाइपलाइन बनाई जाएगी, जिससे सरकारी एसेट्स को इस्तेमाल करके इनसे पैसा कमाया जाएगा और फिर उस पैसे को लोगों की भलाई में लगाया जाएगा। फिर कुछ इलेक्शन के मुद्दे भी यहाँ पे उठाए गए हैं। तो चार स्टेट्स में इलेक्शन होने वाले हैं, तो उन चार स्टेट्स में हाईवे प्रोजेक्ट्स बहुत तेजी से कराए जाएंगे और हाईवे प्रोजेक्ट्स को अच्छा खासा पैसा एलोकेट किया गया। तो तमिलनाडु में साढ़े तीन हजार किलोमीटर के हाईवे प्रोजेक्ट्स बनाए जाएंगे एक दशमलव जीरो तीन लाख करोड़ के कॉस्ट पे। केरला में ग्यारह सौ किलोमीटर के हाईवे बनाए जाएंगे पैंसठ हजार करोड़ के कॉस्ट पे। वेस्ट बंगाल में छह सौ पचहत्तर किलोमीटर के हाईवे बनाए जाएंगे पच्चीस हजार की कॉस्ट पे। आसाम में तेरह सौ किलोमीटर के हाईवे बनाए जाएंगे चौंतीस हजार करोड़ की कॉस्ट पे। और इन सब में इलेक्शंस आने वाले हैं।
फिर स्ट्रेटेजिक डिसइन्वेस्टमेंट, भाई नीति आयोग से यह बोला गया है कि आप उन पीएसयूज को शॉर्टलिस्ट करिए जिनको सेल किया जा सकता है, केवल स्ट्रेटेजिक सेक्टर्स में ही पीएसयू बची रहेंगी, बाकी जितने भी नॉन स्ट्रेटेजिक सेक्टर्स हैं वहां प्राइवेट सेक्टर को आने दो। सिंपल बात है। और सरकार ने टारगेट बनाया कि चलिए 2019-20 में या 20-21 में हम ज्यादा नहीं कमा पाए तो क्या हुआ, हम 2021-22 में एक लाख पचहत्तर हजार करोड़ रुपए डिसइन्वेस्टमेंट से कमाएंगे। ये सरकार का टारगेट है, कितना कमा पाएंगे पता नहीं। और सरकार ने कहीं ना कहीं अपने प्रूडेंस को यहां पे दिखाया। सरकार ने बोला कि ठीक है भाई, फिस्कल डेफिसिट बढ़ती है तो बढ़ने दो, लोगों की भलाई के लिए हम अभी के लिए पैसा बोरो करके खर्च करेंगे। तो जो 2020-21 में हमारी फिस्कल डेफिसिट, मतलब कि हमारा खर्चा जितनी हमारी इनकम से ज्यादा है, तो जितना खर्चा इनकम से ज्यादा होगा उतना पैसा मार्केट से उठाना पड़ेगा, तो वो हो जाएगी फिस्कल डेफिसिट। 2020-21 में फिस्कल डेफिसिट है साढ़े नौ परसेंट, दो हज़ार इक्कीस बाईस में होने वाली है छह दशमलव आठ परसेंट, दो हज़ार पच्चीस छब्बीस तक सरकार टारगेट करेगी कि ये पहुंच जाए चार पॉइंट पांच परसेंट। और पिछले कई साल से सरकार टारगेट कर रही है कि तीन से साढ़े तीन परसेंट तक फिस्कल डेफिसिट को कंट्रोल करके रखे, लेकिन अब ये तीन से साढ़े तीन परसेंट तो एक पाइप ड्रीम हो गया, ये शायद अब कभी पूरा होने वाला है नहीं, क्योंकि अब सरकार ऑफिशियली कह रही है कि 2025-26 तक साढ़े चार परसेंट की फिस्कल डेफिसिट टारगेट कर रहे हैं, मतलब खर्चा तगड़े तरीके से हो रहा है और कमाई है नहीं सरकार की। ये है वो छह फिगर्स जिसके बेसिस पे ये बजट टिका है। पहला है हेल्थ एंड वेलबींग, दूसरा है physical and financial capital and infrastructure, तीसरा है inclusive development for aspirational India, चौथा है री इन्विगरेटिंग ह्यूमन कैपिटल, पांचवा है इनोवेशन एंड आर एंड डी, छठा है minimum government and maximum governance. यहाँ पे हेल्थ और वेलबींग को हम लोग डिस्कस करेंगे। हेल्थ और वेलबींग की बात की जाए तो देखिए, हेल्थ केयर एक्सपेंडिचर को दुगने से ज्यादा बढ़ाया गया है। हेल्थ को जो पैसा एलोकेट किया गया है 2019-20 के अगर आप रिवाइज्ड एस्टिमेट, सॉरी 2020-21 के, अगर 2020-21 के रिवाइज्ड एस्टिमेट्स देखेंगे तो चौरानवे हजार चार सौ बावन, ninety four thousand four hundred and fifty two crore rupees allocated है रिवाइज्ड एस्टिमेट्स। और अब बजट एस्टिमेट्स 2021-22 के बोल रहे हैं कि भाई इस फाइनेंशियल ईयर में दो दशमलव दो तीन लाख करोड़, two point two three lakh crore खर्च किए जाएंगे। यहां पे एक बहुत इंपॉर्टेंट योजना अनाउंस की गई है, पीएम आत्मनिर्भर स्वस्थ भारत योजना, जिसको 64,180 करोड़ रुपीस एलोकेट किया गया। और मैं आपको एक बात बता दूं, ये जो 64,180 करोड़ रुपीस एलोकेट किया गया है ना, ये अगले छह सालों में खर्च किया जाएगा। तो सरकार चिल्ला चिल्ला के बोल रही है कि हमने दो दशमलव दो तीन लाख करोड़ रुपए एलोकेट किया है, इसमें पूरा का पूरा चौसठ हजार करोड़ रुपया मिला हुआ है और ये चौसठ हजार करोड़ रुपया अगले छह सालों में खत्म किया जाएगा। तो हमको तो बजट में केवल इस साल का खर्चा गिनना चाहिए ना। तो सरकार का जो तरीका है स्टैटिस्टिक्स और नंबर्स दिखाने का, ये सही नहीं है। दो दशमलव दो तीन लाख करोड़ में ये पूरा चौसठ हजार करोड़ रुपए मिला हुआ है और इस चौसठ हजार करोड़ रुपए को अगले छह सालों में खर्च किया जाएगा। तो ओवरऑल दो दशमलव दो तीन में पूरा चौसठ ना जोड़कर लेकिन केवल दस या साढ़े दस जोड़ना चाहिए था जितना इस साल में खर्च होगा। खैर वो एक अलग बात है। इस चौसठ हजार एक सौ अस्सी करोड़ रुपए के थ्रू एक स्कीम इंप्लीमेंट की जाएगी, जिसका नाम है पीएम आत्मनिर्भर स्वास्थ्य भारत योजना। ये स्कीम प्रिवेंटिव, क्यूरेटिव और वेलबींग तीनों चीजों पे ध्यान रखेगी। मतलब किसी को बीमारी ना हो, अगर बीमारी हो गई हो तो उसका क्योर और उसके वेलबींग का ध्यान रखना, तो सैनिटेशन का और बाकी भी आपके जो डेवलपमेंटल और हेल्थ इंडिकेटर्स होते हैं इसका ध्यान रखना। इस आत्मनिर्भर स्वस्थ भारत स्कीम में सत्रह हजार रूरल और ग्यारह हजार अर्बन हेल्थ और वेलनेस सेंटर्स खोले जाएंगे। इंटीग्रेटेड पब्लिक हेल्थ लेबोरेटरीज खोली जाएंगी सारे डिस्ट्रिक्ट्स में। तीन हजार तीन सौ बयासी, three thousand three hundred eighty two public block health units खोले जाएंगे ग्यारह स्टेट्स में। क्रिटिकल केयर हॉस्पिटल ब्लॉक्स खोले जाएंगे सिक्स हंड्रेड एंड टू डिस्ट्रिक्ट्स में। ये सब बातें यहाँ पे बोली गई हैं। नेशनल हेल्थ मिशन से अलग तरीके से इसको चलाया जाएगा। ऐसा नहीं है कि नेशनल हेल्थ मिशन के रिसोर्सेज को और प्रधानमंत्री आत्मनिर्भर स्वस्थ भारत योजना के रिसोर्सेज को इंटरसेक्ट किया जाएगा, नहीं। तो हेल्थ एंड वेलबींग के फील्ड में ये जो प्रधानमंत्री आत्मनिर्भर स्वास्थ्य भारत योजना है ये आपके एग्जाम्स के लिए बहुत इंपॉर्टेंट हो जाती है। अगले छह साल में चौसठ हजार एक सौ अस्सी करोड़ यानी sixty four thousand one hundred eighty crore का खर्चा, हेल्थ और वेलनेस सेंटर्स बनाना, इंटीग्रेटेड पब्लिक हेल्थ बनाना, इंटीग्रेटेड पब्लिक हेल्थ लैब्स बनाना हर डिस्ट्रिक्ट में, क्रिटिकल केयर हॉस्पिटल ब्लॉक्स को स्टैब्लिश करना, इंटीग्रेटेड हेल्थ इंफॉर्मेशन पोर्टल को एक्सपेंड करना, ये सब इसका काम है। एक और चीज है, दो हज़ार इक्कीस-बाईस के बजट में पैंतीस हजार करोड़ रुपए कोविड नाइनटीन की वैक्सीन के लिए एलोकेट किए गए और सरकार ने बोला कि जरूरत पड़ी तो और एलोकेट करेंगे। और न्यूमोकॉकल वैक्सीन को पूरे इंडिया में इंप्लीमेंट और रोल आउट किया जाएगा। न्यूमोकॉकल वैक्सीन जो बच्चे होते हैं ना, उनको न्यूमोकॉकल इन्फेक्शन से बचाती है और ये न्यूमोकॉकल इन्फेक्शन एक बैक्टीरिया की वजह से होते हैं जिसका नाम है स्ट्रेप्टोकॉकस न्यूमोनी, और ये न्यूमोनिया करता है, निमोनिया और मेनिंजाइटिस करता है। तो बेसिकली निमोनिया मेनिंजाइटिस से बचाने के लिए इस न्यूमोकॉकल वैक्सीन को पूरे देश में इंप्लीमेंट किया जाएगा। फिर दो तीन और चीजें जैसे मिशन पोषण 2.0, मिशन पोषण 2.0 को सप्लीमेंट्री न्यूट्रिशन प्रोग्राम और पोषण अभियान को मिला के बनाया गया, जिससे न्यूट्रिशनल कंटेंट, डिलीवरी, आउटरीच और आउटकम अच्छा किया जाएगा। एक सौ बारह एस्पिरेशनल डिस्ट्रिक्ट्स में वाटर सप्लाई के लिए जल जीवन मिशन अर्बन लॉन्च किया गया, जिससे वाटर सप्लाई प्रोवाइड किया जाएगा 4378 अर्बन लोकल बॉडीज को और 500 अमृत सिटीज को। अगले पांच साल में इसको इंप्लीमेंट किया जाएगा two lakh eighty seven thousand crore की कॉस्ट पे। और फाइनली स्वच्छ भारत स्वस्थ भारत 2.0 लॉन्च किया जाएगा 2021 से लेकर 2026 के टाइम पीरियड के लिए। यहाँ पे faecal sludge management, waste water treatment, source segregation of garbage, reduction in single use plastics, reduce in air pollution by effective managing waste from construction and demolition activities and bioremediation of all legacy dump sites. ये बिल्कुल ही नॉर्मल सी स्टैटिक बातें हैं। एनवायरनमेंट में ये सारी चीजों को मैं बहुत प्रैक्टिकल तरीके से आपको समझा चुका हूं और ये सब चीजें स्वच्छ भारत स्वस्थ भारत 2.0 में की जा रही हैं।
डिपेंड इस बात पे करता है कि आप कितना रट सकते हो अपने दिमाग में एग्जाम्स में निकालने के लिए। और जैसा कि अभी आपको बताया कि न्यूमोकॉकल वैक्सीन्स को पूरे देश में लॉन्च किया जाएगा। अच्छा, अभी के लिए शुरुआत में केवल पांच स्टेट्स में लॉन्च किया जा रहा है, बट धीरे धीरे इसको पूरे देश में एक्सपेंड किया जाएगा। शुरुआती फेज में केवल पांच स्टेट्स में। इससे कहा जा रहा है कि पचास हजार चिल्ड्रंस की मौतें कम होंगी और बेसिकली ये जो न्यूमोकॉकल वैक्सीन है this will be a made in India product. तो this is the first video of budget 2021। जल्दी ही मैं अगली वीडियो बजट की लेके आऊंगा आपके सामने। Thank you for watching friends, have a great day. Video को लाइक जरूर कर देना।